Hello everyone, welcome to Nayra study Hub. आप सब कैसे हैं? मैं नायरा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने YouTube channel Nayra study hub पर। फ्रेंड्स, पिछली वीडियोस में हम लोगों ने प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस को कंप्लीट किया, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस को कंप्लीट किया, उसके बाद प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को कंप्लीट किया। आज हम लोग present perfect continuous tense को कंप्लीट करेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। तो सबसे पहले देखते हैं, देखिए यह टेंस यह प्रकट करता है कि काम भूतकाल में प्रारंभ होकर अब वर्तमान काल में जारी है। इसमें कार्य के जारी रहने का समय दिया होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्या होता है, तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी पहचान की। पिछले वीडियो में हम पढ़ चुके हैं कि जिस टेंस में मैन वर्ब के साथ रहा है, रही है, रहे हैं, ये आदि शब्द आते हैं। देखिए क्या है, तो रहा है, रही है, रहे हैं, ये शब्द आते हैं। तो कौन सा टेंस होता है, तो आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस हो जाता है, ठीक है ना, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस हो जाता है। अब बात करते हैं कि प्रेजेंट perfect continuous की, क्योंकि यहाँ पे आज हम लोगों को present perfect continuous tense complete करना है। तो इसमें क्या होता है, तो इसमें देखिए मैन वर्ब के साथ, देखिए यहाँ पे समझ लेते हैं, मैन वर्ब के साथ रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ आदि शब्द आते हैं। और समय के साथ से का प्रयोग होता है। किसका, इसमें देखिए समय भी दिया होता है और इसमें समय के साथ साथ, यानी देखिए समय के साथ से का प्रयोग होता है। अब ये समझ लेते हैं, देखिए से के लिए सिंस या फॉर का यूज़ किया जाता है। अब ये आपका से आ गया, तो इसमें किसका यूज़ किया जाएगा, तो इसमें देखिए सिंस या फॉर का प्रयोग किया जाएगा। अब देखिए सिंस का प्रयोग कहाँ पे किया जाएगा, फॉर का प्रयोग कहाँ पे किया जाएगा, तो ये हम अभी वीडियो में देखेंगे, इस पे डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए आपका जो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस हो जाता है उसमें भी देखिए पहचान क्या होती है, रहा है, रही है, रहे हैं, ये पहचान हो जाती है, इसके अंत में ये आते हैं। और उसके बाद प्रेजेंट perfect continuous tense में भी रहा है, रही है, रहे हैं, ये शब्द आते हैं। लेकिन इसमें और क्या चीज़ आती है, देखिए इसमें समय दिया होता है और समय के साथ साथ से का भी प्रयोग होता है। तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस और present perfect continuous tense में यही चेंजेस है, क्योंकि उसमें देखिए समय नहीं दिया होता है, इसमें समय दिया होता है, और उसमें से का प्रयोग नहीं होता है, और इसमें यानी प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में तो से का प्रयोग होता है। अब देखिए कुछ एग्जाम्पल पहले देख लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल है, राम दो घंटे से घूम रहा है, ठीक है ना, राम दो घंटे से घूम रहा है, और सीता सुबह से सीता सुबह से रो रही है, रो रही है। तो देखिए यहाँ पर समय भी दिया है और से भी। देखिए यहाँ पर देखिए दो घंटे समय हो गया, दो घंटे आपका समय हो गया, और से तो यहाँ पे सिंस या फॉर का प्रयोग करना है, सिंस या फॉर का प्रयोग करना है। तो इसका मतलब देखिए यहाँ पे समय भी दे दिया और से भी दे दिया, मतलब ये प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे देख लेते हैं, इसके साथ साथ देखिए प्लस क्या होता है, प्लस से का भी प्रयोग होता है, और यहाँ पे क्या हो जाता है तो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस हो जाता है, ये जो हम लोग जिस पे डिस्कस कर रहे हैं। और कहाँ पर से के लिए देखिए यहाँ पे समझ लेते हैं कि कहाँ पर से के लिए सिंस या फॉर का यूज़ करें, तो आइए देख लेते हैं। क्या देते हैं कि देखिए सिंस और फॉर का प्रयोग कहाँ पर करना है, सिंस या फॉर का प्रयोग। तो सिंस आपका आ, समझ लेते हैं, since point of time. Point of time मतलब क्या होता है कि देखिए निश्चित समय के लिए, जहाँ पे निश्चित समय हो आपका वहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, तो वहाँ पर सिंस का यूज़ करेंगे। जैसे मान लीजिए कि कोई वर्क दो हज़ार दो से वर्क हो रहा है, तो यहाँ पे क्या है कि पता है हमको कि दो हज़ार दो से कंफर्म ये वर्क हो रहा है, या संडे से ये वर्क हो रहा है, तो हमको पता है कि यहाँ पे निश्चित, क्योंकि संडे तो निश्चित है ना, क्योंकि वो हफ्ते में आना ही आना है। मंडे आपका निश्चित हो गया, और आपका जनवरी फरवरी, अब देखिए उसमें डेट हो जाती है। देखिए जनवरी तो आना ही आना है, फरवरी तो आना ही आना है, उसमें देखिए जो डेट हो जाती है थर्टी थर्टी फर्स्ट जनवरी या देखिए सिक्सटीन मार्च, इस तरीके से ये सब चीज़ें कंफर्म हो जाती हैं। तो जब ये कंफर्म है, ये निश्चित है, तो इसमें किसका यूज़ करेंगे, तो इसमें सिंस का यूज़ करेंगे। अब देख लेते हैं, देखिए फॉर, फॉर का कहाँ पे यूज़ करेंगे, तो ड्यूरेशन ऑफ टाइम क्या है, तो duration of time, समय की अवधि यानी अंतराल के लिए यूज़ किया जाता है। अब यहाँ पे देखिए हम लोग पहले समझ लेते हैं कि सिंस कहाँ कहाँ पर यूज़ करेंगे, उसके बाद फॉर कहाँ कहाँ पर यूज़ करेंगे, इनको हम लोग डिटेल में जानेंगे। सबसे पहले देखिए फर्स्ट नंबर पर आपका हो जाता है, जैसे आपका हो गया सिंस टू एम, उसके बाद टू पी एम, उसके बाद आपका हो गया टू ओ क्लॉक, उसके बाद आपका हो गया, देखिए अब इसमें क्या होता है, जैसे सिंस टू एम यानी सुबह दो बजे से, या टू पी एम तो दोपहर के दो बजे से, इस तरह से हो जाता है। उसके बाद देख लेते हैं, देखिए सेकेंड नंबर पर आपका हो जाता है सिंस नाइनटीन नाइन्टी एट या टू थाउजेंड फाइव या टू थाउजेंड नाइन। उसके बाद आपका हो जाता है since Monday, since Monday, Tuesday, ये हो जाते हैं। जैसे मंडे हो गया, ट्यूसडे हो गया, वेडनेसडे हो गया, थर्सडे हो गया, तो इसमें सब में क्या यूज़ होगा, तो इसमें सिंस आपका यूज़ होगा। अब यहाँ पे उन्नीस सौ अट्ठानवे यानी नाइनटीन नाइन्टी एट है, टू थाउजेंड फाइव है, टू थाउजेंड नाइन है, तो ऐसा नहीं बस इतने ही कि टू थाउजेंड यानी nineteen ninety eight, two thousand five या इस तरीके से जितने भी सन आते हैं, क्योंकि वो निश्चित होते हैं और निश्चित के लिए सिंस का यूज़ किया जाता है। अब यहाँ पे देखिए सिंस मॉर्निंग, समझ लेते हैं कि सिंस मॉर्निंग, और आपका हो जाता है सिंस इवनिंग, सिंस इवनिंग। तो इन सब के लिए क्या यूज़ करेंगे, जैसे सिंस मॉर्निंग हो गया, सिंस इवनिंग हो गया, सिंस आफ्टरनून हो गया, क्योंकि देखिए सुबह, शाम, दोपहर ये तो निश्चित होते हैं, तो यहाँ पे किसका यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे सिंस का यूज़ करेंगे। अभी और भी देख लेते हैं, क्योंकि आपकी सारी कंफ्यूजन दूर होनी है, क्योंकि अगर कंफ्यूजन रह जाती है तो वहाँ पे गलतियाँ होने के चांस हो जाते हैं। अब देख लेते हैं, देखिए जैसे सिंस यस्टरडे, डेट यानी सिंस क्या है, डे बिफोर यस्टरडे, इसमें किसका यूज़ होगा, तो आपका सिंस का होगा। फिर उसके बाद जैसे सिंस चाइल्डहुड, जैसे कि बचपन से या जन्म से, क्योंकि बचपन भी सभी का आता है तो निश्चित होता है, और जन्म भी होता है तो ये निश्चित होता है, तो यहाँ पे किसका यूज़ करेंगे, तो सिंस हो जाता है।
यहाँ पे सिंस हो जाता है। उसके बाद देख लेते हैं, जैसे कि आपका हो जाता है since any date was born, तो यहाँ पे भी आपका यानी पर्टिकुलर डे, पर्टिकुलर डेट, इस तरह से इसमें सिंस का यूज़ किया जाता है। यानी कि पर्टिकुलर अगर डे है या पर्टिकुलर डेट है, उसमें निश्चितता है, तो आपका ये जो है उसमें सिंस का यूज़ कर लिया जाता है, यानी किया जाता है। अब देख लेते हैं फोर, तो इसमें आपका फोर का यूज़ देख लेते हैं, तो आपका हो जाता है फोर टू सेकेंड। देखिए फोर टू सेकेंड, अब ये तो पता नहीं है कि कौन से दो सेकेंड पहले या कौन से दो सेकेंड के बाद, कोई से दो सेकेंड है या टू मिनट्स, कौन से तो टू मिनट्स, तो अब इसमें आपको पता है कौन से टू मिनट्स, नहीं पता है। टू आवर्स मतलब इसमें क्या है, आपको ये पता है कौन से टू आवर्स, रात के, दिन के, सुबह के, शाम के, नहीं पता है क्योंकि इसमें निश्चितता नहीं है। उसके बाद टू डेज, अब डेज कौन से डेज, संडे या मंडे या ट्यूसडे या वेडनेसडे, यहाँ पे कंफर्म नहीं है। अब जब कंफर्म नहीं है, कोई से दो दिन है, जैसा कहते हैं नहीं मैं दो दिन में काम करके आपको दे दूंगा, या मैं आपका ये ये आपके नोट्स में दो दिन में आपको दे दूंगी, तो कौन से दो दिन ये तो पता चले। तो यहाँ पे क्या चीज़ है, यहाँ पे कोई निश्चितता नहीं है, तो यहाँ पर फॉर का यूज़ होगा। या टू वीक, कौन से टू वीक, या टू मंथ, या टू ईयर, या टू सेंचुरी, तो इसमें भी ये नहीं पता कि उन्नीस सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार, दो हज़ार पाँच या इस तरीके से कुछ नहीं पता है। तो ये आपका हो जाता है कि फॉर का यूज़ इसमें हो जाता है। अब देखिए इसमें जैसे काफ़ी देर से फॉर ए लॉन्ग, कुछ देर से फॉर ए वाइल, तो यानी कि क्या होता है कि इसमें फॉर का यूज़ करते हैं, यानी काफ़ी देर से। अब कितनी देर से है ना, कि काफ़ी देर यानी कितनी देर नहीं पता है, तो इसमें फॉर का यूज होता है। कुछ देर से, अब कुछ देर कितनी देर तो ये भी नहीं पता है, तो यहाँ पे भी फॉर का यूज होगा। उसके बाद देखिए फॉर मेनी डेज है ना, उसके बाद फोर मंथ्स, फोर इयर्स, इसमें आपका फॉर का यूज होगा। और कई दिनों से, कई घंटों से, कई महीनों से, कई सालों से, तो इसमें भी आपका क्या होगा, तो फॉर का यूज होगा। तो इसमें भी आपके कुछ आपके नोट्स में भी कुछ एग्जाम्पल हैं, उनको भी देख लेते हैं। जैसे पॉजिटिव सेंटेंसेस में अब ये बनेंगे कैसे, इसको हम लोग देख लेते हैं।
एक वचनकर्ता के साथ हैज बीन और वर्ब की I N G form आती है, ठीक है ना। तो इसमें जैसे आपका हो जाता है, सबसे पहले आपका सब्जेक्ट हो जाता है, उसके बाद हैज या हैज या है, उसके बाद आपका बीन हो जाता है, उसके बाद वर्ब की आपकी फर्स्ट फॉर्म में I N G हो जाती है और उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट हो जाता है, और प्लस आपका देखिए सिंस या फॉर हो जाता है, प्लस आपका क्या हो जाता है तो सिंस या फॉर हो जाता है। तो इस तरीके से ये हो जाते हैं। अब देखिए, और उसके बाद टाइम भी तो इसमें है ना, तो टाइम भी दिए होते हैं, से भी दिए होते हैं, तो यहाँ पे आपका टाइम हो जाता है। देखिए हैज बीन का प्रयोग करेंगे तो थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ, हैज बीन का, का प्रयोग करेंगे तो थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ, बाकी सब्जेक्ट के साथ have been का यूज करेंगे। अब इसमें एग्जाम्पल देख लेते हैं। राम घूम रहा है, देखिए राम घूम रहा है। अब यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे टाइम तो नहीं दिया है, यानी ये कौन सा टेंस हो गया। देखिए दोनों को लेकर चलते हैं जिसमें आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। तो राम घूम रहा है तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस हो जाता है। ये कौन सा टेंस हो जाता है, तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस हो जाता है। अब आपका सब्जेक्ट राम है तो राम और रहा है, तो इसके लिए देखिए है तो is, Ram is walking, Ram is walking, तो ये कौन सा टेंस हो गया, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस हो जाता है। राम दो घंटे से घूम रहा है। अब देखिए यहाँ पे दो घंटे दे दिए कि राम दो घंटे से घूम रहा है, घूम रहा है, तो यहाँ पे क्या हो गया, तो राम आपका सब्जेक्ट हो गया और हैज बीन, यहाँ पे किसका यूज करेंगे, has been walking, walking for two hours, two hours. अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे राम घूम रहा है, मतलब present continuous present continuous tense हो जाता है। राम दो घंटे से घूम रहा है मतलब present perfect continuous tense हो जाता है। और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में is M R का प्रयोग करते हैं, और देखिए present perfect continuous tense में हैज या हैव के साथ बीन का प्रयोग करते हैं, और इसमें से के लिए फॉर या सिंस का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। इसमें फिर देख लेते हैं और एग्जाम्पल है आपके। देखिए मैं खेल रहा हूँ, मैं खेल रहा हूँ, तो I am playing, playing. तो ये कौन सा है? तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस आपका हो जाता है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस आपका हो जाता है। अब देखिए, मैं सुबह से खेल रहा हूँ, सुबह से खेल रहा हूँ, तो I have been playing, playing since. अब देखिए यहाँ पे सुबह, क्योंकि सुबह होती है, निश्चित है, तो यहाँ पे सिंस का यूज हुआ, सिंस मॉर्निंग। तो ये आपका कौन सा टेंस हो गया? तो present perfect continuous tense हो जाता है। कुछ एग्जाम्पल हम और देख लेते हैं, जैसे मीरा दो घंटे से गेंद खेल रही है। अब इसमें देखिए दो घंटे और से, तो Meera has been playing with the ball for two hours. अब दो घंटे, कौन से दो घंटे ये नहीं पता। अगर यहाँ पे ये होता दो बजे से, तीन बजे से, चार बजे से, तो वहाँ पे निश्चित होता, लेकिन यहाँ पे उन्होंने दो घंटे बताए हैं, यानी ये नहीं पता है कि सुबह के दो घंटे, शाम के दो घंटे, दोपहर के दो घंटे, तो यहाँ पे फॉर का यूज होगा। उसके बाद देखिए वह उन्नीस सौ अस्सी से इस मकान में रह रही है। अब यहाँ पे देखिए ध्यान दीजिएगा, रही है मतलब शी, रहा है मतलब ही। उसके बाद she has been living in this house और सिंस नाइनटीन एटी, यानी कि देखिए पता है कि उन्नीस सौ अस्सी से रह रही है, मतलब निश्चित है, तो यहाँ पे क्या होगा? तो आपका सिंस हो जाएगा। I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। चलते हैं नेक्स्ट, देखिए नेगेटिव सेंटेंसेस को देख लेते हैं। तो नेगेटिव में देखिए सबसे पहले है राम दो घंटे से नहीं घूम रहा है। एग्जाम्पल समझ लेते हैं कि राम दो घंटे से दो घंटे से नहीं घूम रहा है, नहीं घूम रहा है। अब इसमें देखिए ये किस तरह से बनेगा। देखिए आपका राम सब्जेक्ट हो गया, तो राम हैज not been, Ram के साथ हैज का यूज होगा ना, उसके तुरंत बाद आपका नॉट लग जाएगा, not been. अब देखिए यहाँ पे बीन का यूज करेंगे, बीन वॉकिंग फॉर। अब दो घंटे से देखिए यहाँ पे भी दो घंटे दिए हैं, ये नहीं निश्चितता नहीं है कि कौन से दो घंटे, तो फॉर टू आवर्स इस तरह से ये आपका हो जाता है। और इसकी देखिए इस बनाते कैसे, ये तो आप लोगों को पता है कि सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद हैज बीन, हैज या हैव, और उसके बाद नॉट, फिर उसके बाद बीन आपका हो जाता है, उसके बाद वर्ब की I N G form हो जाती है, उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट हो जाता है, प्लस आपका सिंस या फॉर हो जाता है, प्लस आपका टाइम हो जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल समझ लेते हैं। हम दो घंटे से फुटबॉल नहीं खेल रहे हैं, तो we have not been playing football for two hours. उसके बाद देख लेते हैं, वह उन्नीस सौ अस्सी से मकान में नहीं रह रही है, तो she has not been, नहीं रह रही है ना, वो नहीं रह रही है, तो she has not been living in this house since nineteen eighty. इसके बाद हम लोग इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस को समझ लेते हैं। तो इसमें आपको देखिए डब्ल्यू एच फैमिली का यूज़ करना रहता है, ये हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, फिर से डिस्कस कर लेते हैं कि जहाँ पर ये चीज़ हो कि आप यस या नो में आंसर दे सकते हैं तो वहाँ पर डब्ल्यू एच फैमिली का यूज़ नहीं होगा। लेकिन जहाँ पर ये चीज़ होगी आप यस या नो में आंसर नहीं दे पा रहे हैं, यानी नहीं दिया जा सकता है, तो वहाँ पर डब्ल्यू एच फैमिली का यूज़ होगा। जैसे क्या तुम खेल रहे हो, ठीक है ना, तो इस तरह से कोई क्वेश्चन करता है तो आप ऐसे कह सकते हो हाँ या नहीं, यस या नो। लेकिन अगर हम ये पूछ लें या कोई पूछ ले आपसे आप क्या खेल रहे हो, तो आप यस या नो में आंसर नहीं दे सकते। क्यों? क्योंकि आपसे ये पूछा गया है कि आप कौन सा खेल खेल रहे हो, तो उसका नाम लेना पड़ेगा ना। और अगर ये पूछते कि क्या आप खेल रहे हो, कि मतलब आप क्या खेल रहे हो, तो आप क्या आप खेल रहे हो, तो हाँ खेल रहा हूँ, मतलब हाँ या नहीं। लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कि आप क्या खेल रहे हो, तो अगर फुटबॉल खेल रहे हो तो आपको बताना होगा कि हम फुटबॉल खेल रहे हैं, हम बैडमिंटन खेल रहे हैं, हम कोई सा भी खेल खेल रहे हैं, तो उसका नाम लेना रहता है। तो इस तरीके से डब्ल्यू एच फैमिली का यूज होता है और नहीं भी होता है। तो ये चीज़ देखिए पिछली वीडियोस में इस पे बहुत अच्छे से डिस्कस किया है, तो आप लोग उसको देख लें। अब देखिए अब इसमें समझते हैं, सबसे पहले आपका हो जाता है डब्ल्यू एच फैमिली।
कौन सी? तो डब्ल्यू एच फैमिली, यानी कि हैज, have, उसके बाद आपका क्या हो जाता है, उसके बाद आपका सब्जेक्ट हो जाता है, उसके बाद अगर नॉट है तो यहाँ पे लग जाएगा, अगर नॉट नहीं है तो उसको नहीं लगाएं आप लोग। उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट, फिर फॉर या आपका सिंस प्लस आपका टाइम हो जाता है। इस तरीके से इंट्रोगेटिव सेंटेंस हो जाता है। और ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा कि जब क्या आता है तो अगर पहले क्या आता है तो आप उसकी इंग्लिश नहीं लिखेंगे, यानी डब्ल्यू एच फैमिली का यूज़ नहीं करेंगे, और अगर क्या बीच में आता है तो आप डब्ल्यू एच फैमिली का यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल देख लेते हैं। क्या राजन इस मकान में उन्नीस सौ अस्सी से रह रहा है? तो देखिए अब यहाँ पे क्या है, तो क्या पहले यूज हुआ है, तो आप हाँ और ना में आंसर दे सकते हैं कि हाँ या नहीं। तो आपका जो सब्जेक्ट यानी राजन है, तो राजन की जगह पे आप हेल्पिंग वर्ब और हेल्पिंग वर्ब की जगह पे आप राजन को रख सकते हैं। तो क्या है, तो has Rajan been living in this house since nineteen eighty, यानी सिंस का यूज इसलिए हुआ है क्योंकि यहाँ पे निश्चितता है, यानी निश्चित समय है, यानी उन्नीस सौ अस्सी निश्चित है ना। फिर उसके बाद देखिए, क्या तुम इस कॉलेज में छः महीने से अध्ययन कर रहे हो? अब यहाँ पे देखिए छः महीने इन्होंने कहा है, कौन से छः महीने नहीं पता है, तो यहाँ पे क्या यूज होगा, तो यहाँ पे फॉर का यूज होगा। क्या तुम इस कॉलेज में, अब देखिए यहाँ पे क्या जो है वो पहले आ गया, तो आप हाँ और ना में आंसर दे सकते हैं। इसमें कई चीजें समझनी है, आप लोग इसको अच्छे से समझिएगा। तो जब क्या है आपका और हाँ और नहीं में आप आंसर दे सकते हैं, तो आपका क्या हो जाएगा, जो आपका यू है, यू की जगह पे हैव और हैव की जगह पे यू का आप यूज करें। उसके बाद बीइंग, फिर फर्स्ट की यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G और इन this college, फिर उसके बाद निश्चित समय नहीं है, ये नहीं पता है कौन से छह महीने, तो इसमें फॉर का यूज होगा, यानी have you been studying in this college for six month. और देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल। वो कब से खेल रहा है, देखिए वो कब से खेल रहा है, कब से खेल रहा है, यानी देखिए सिंस when, since When has he has he been playing, has he been playing आपका हो जाता है। और इसमें देखिए एक एग्जाम्पल और समझ लेते हैं। राम दो घंटे से कहाँ घूम रहा है, राम दो घंटे से कहाँ घूम रहा है। तो अब कहाँ, देखिए कहाँ आपका ये डब्ल्यू एच फैमिली हो गई, तो आपका वेयर, सबसे पहले वेयर का यूज करेंगे यानी डब्ल्यू एच फैमिली का यूज करेंगे, उसके बाद हैज या हैव का यूज करेंगे, क्योंकि यहाँ पे देखिए राम है तो आपका हैज यूज होगा, हैज, उसके बाद राम आपका सब्जेक्ट हो गया, फिर बीन और वॉकिंग, वॉकिंग फोर, क्योंकि कब से देखिए यहाँ पे है दो घंटे से, कौन से दो घंटे से नहीं पता है, तो four two hours. I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, हम उसका रिप्लाई आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर देंगे। अब देखिए यहाँ पे आपका और भी समझ लेते हैं थोड़ा सा डब्ल्यू एच फैमिली के बारे में अलग से थोड़ा सा समझ लेते हैं, वहां पर भी हम लोगों ने अभी समझा है, थोड़ा सा और समझ लेते हैं। देखिए सबसे पहले आपका what, where, why, how यानी डब्ल्यू एच फैमिली, उसके बाद आपका हैज या हैव, उसके बाद आपका सब्जेक्ट हो जाता है, उसके बाद बीन हो जाता है, उसके बाद वर्ब की I N G form हो जाती है, उसके बाद आपका सिंस हो जाता है, सिंस के बाद आपका फॉर हो जाता है, फॉर के बाद आपका ऑब्जेक्ट हो जाता है, और ऑब्जेक्ट के बाद आप क्वेश्चन मार्क जरूर लगाएं, क्योंकि क्या होता है कि लोग सेंटेंस बनाने के बाद क्वेश्चन मार्क ही भूल जाते हैं, तो ये कैसे पता चलेगा कि ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, इसलिए क्वेश्चन मार्क लगाना मस्ट होता है। तुम तीस मिनट से क्या कर रहे हो, तीस मिनट, देखिए तो अब उन्होंने तीस मिनट कंफर्म कर दिए हैं, ये चीज समझिएगा। तो और क्या कर रहे हो, अब यहाँ पे क्या आपका बीच में है यानी डब्ल्यू एच फैमिली का यूज यहाँ पर होगा। अब क्या के लिए व्हाट का यूज करेंगे, व्हाट। अब हैव यानी तुम, तो यू के साथ हैव का यूज करते हैं ना, तो have you been. अब क्या कर रहे हो, तो do, do की I N G form यानी डूइंग हो जाता है। फिर उसके बाद आपका, क्योंकि तीस मिनट उन्होंने निश्चित कर दिए हैं, तो सिंस थर्टी मिनट्स। उसके बाद तुम उससे क्या उम्मीद कर रहे हो, अब देखिए डब्ल्यू एच फैमिली यहाँ पे भी होगी, क्योंकि व्हाट, अब तुम, तुम के साथ हैव का यूज होता है यानी यू के साथ हैव का यूज होता है ना, तो what have you been expecting from him यानी तुम उससे क्या उम्मीद कर रहे हो। उसके बाद वह कब से वह कब से बगीचे में काम कर रही है, यानी कि देखिए how long has she been working in the garden, यानी कब से। अब देखिए यहाँ पे भी आपका डब्ल्यू एच फैमिली है ना, तो वह कब से बगीचे में काम कर रही, तो how long has she been working in the garden. So friends आज यहीं तक आप लोगों के देखिए present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense और present perfect continuous tense complete हो जाते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पास्ट टेंस को पढ़ेंगे। फ्रेंड्स आप लोग देखिए अच्छे से पढ़ाई करें, हो सके तो इसके नोट्स बनाते चलें। अगर आप लोगों को जैसे ये होता है कि टाइम नहीं मिल पाता है, कुछ लोग वर्किंग होते हैं, तो वो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं, जहां पर आप लोगों को free P D F notes provide हो जाएंगे, जिससे आप लोग और भी बेहतर तैयारी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। Thank you.